एक दो तीन चार निवकी हमको दे सरकार योगी जी बादा निवाओ है हक हमारा है हक हमारा है हक हमारा है हमारी मांग के वो लितनी है कि हम लोग चैनी थे और हम विद्यारह जानना चाहते हैं सर 25 तारी को केश जो था वह चलावा था कि सक आदेश दिया है कि हमारे जो निक्ति रिखी हुए इसको करवाई की जाए और आज लगभग हो गया 34-35 दिन हो गया हम लोग संगर्श कर रहे हैं बस हमारी मांग के वो लितनी है कि हम लोग चैनी थे और हम विद्यारह जाना चाहते हैं कि अभी 25 तारी को केश जो था वह चलावा था हंसी आती है इस बात की कि इस प्रदेश का एक जिम्मदार सिच्छा मंत्री जो कि हमारे समाज से आते हैं उनसे हमारी मुलाकात होती है बिस तारी को और वास्वासित करते हैं हमको हमारी बहनों को पांच साथ लोग होते हैं उ आपके मामले का निस्तारण कर लेंगे लेकिन 25 तारी को सरकार की तरफ से वहां पर केवल एक बंदा जाता है और वो कहते हैं अभी सुनिए वहां का माहवल सुनिए हम लोग कोड में मौजूद थे रणविजय जो कि एस हैं भार सरकार में उनको कोड की तरफ से आवाज में दे देते हैं तो यह तो मजाग चल रहा है हमारे लिए कि सिच्छा मंतरी की बात मुख्यमंतरी की बात यह अधिकारी ऐसे ले रहे हैं जैसे गाओं में कोई पागल ब्यक्ति हो और किसी को दड़ाया और वादमी भाग कर दूर खड़ा हो जाए उसी प्रकार से मुख्य फियुक्ति लेक्तिल रहा हैं और आपको विए रहांगे लेकिनन जब मारा नंबर आता है तो हमारे केस्टों होती ऑच उन्हाई होति है तो यह अधिकारी उपस्थित ही नहीं होते हैं राइबेट काउंस्थित एसे और फ्याहम लोगो पिर से आँई जैल में इस तरफ्त पर पांच जनवरी को जो लिस्ट आई थी हम लोग बहुत खुशी थी हमारा परिवार हमारी रस्तिदार हमारा गाउं महला सारे लोग खुशी थी लेकिन आज इस बात का कश्ठ हो रहा है कि चुनवा होने के बाद योगी जी दोबारा सरकार बना लिये हैं मंत्री बन गये है लेकिन नजाने कौन सी परिस्थितिया हम जहेल रहे हैं इस एको गार्डन में इतनी गर्मी है फिर भी हमको न्यूकती नहीं मिल पा रहे हैं क्या लगता आपकी सरकार बात मानें इस बात वैसे अभी योगी जी से मुलकार नहीं हो रही है और उन्होंने हमारी लोगों की निश्ट निकाला है लेकिन उनके जो अधिकारी हैं उनकी वो बात नहीं मान रहे हैं हमारी मांगे अगर नहीं पूरी होती तो यह हम बड़ा आंदोलन करेंगे और इस लखनाव की धर्ति को जैसे पिछले आठ महिने में किया था उससे बड़ा आंदोलन करके हम भी ज़रूर प्राप करें वीज तरीक को महांदोलन किया था लेकिन बेसिक सिच्छा मंतरी के यह गए थे उन्होंने हमें आस्वासन दिया था कि जो 25 तरीक की सुनवाई है उसमें हम अपनी तरफ से पूरी तयारी से उत्रेंगे लेकिन उस बास से वह मुकर गए हम अगली आने वाली तीस तरीक को फिर से एक महांदोलन की तयारी बना रहे हैं यही पर्सों पर्सों उनको करना होगा अगर नहीं करते तो पूरी लखनाओ की धरती को जाम किये गए नमस्कार मैं बोला ना यह यह उन्हत्तर शिच्छगबती के अरच्छम विसंगती का मैटर है यह मामला 29 अपरेल का है जिसमें आयो की रिपोर्ट आती है उसमें जो है रिपोर्ट आने के बाद हम पांस साथ से आठ मैने धन्य देते हैं धन्य देने के बाद हमाने मानी योगी जी ने इस मैटर को संग्यान मिलिया संग्यान मिलेने के बाद अधिकारी को फटकार लगाई कि यह मैटर को जली-जली साल्प किया जाए इसके बाद हमाई जो सारी सिरूल आते हैं सिरूल आने सब्सक्राइब करते हैं कि जो है इस अधिकारियों को डर्निट किया जाए और उनको जो है सकते सकत आदेश दिया जाए कि हमारे जो निक्ति रिखी हुए इसको करवाई की जाए नमस्कार मैं आउनीज हम लोग पिछले कई महिनों से संगर्ष कर रहें इस कि को गार्डन में और कई महिनों के संगर्ष के बाद मुख्यमंत्री के आदेश पर एक चैन सुची आती है जिसमें हम सभी का नाम होता है और तब लगता है कि अब हमारे जीवन में खुशियां आई है लेकिन चुनाव आया अचार संगिता लग गई हमारी ज्वानिंग नही हुआ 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 है